नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज कुछ स्पेशल बताने के लिए मैं आपके पास आया हूं। उसमें से एक तो है केमद्रुम योग या केमद्रुम दोष जिसे बोलते हैं। और ये नॉर्मली कुंडली देख के बोल दिया जाता है कि भाई आपकी कुंडली में केमद्रुम दोष है, जबकि केमद्रुम दोष या केमद्रुम योग जो है वो बनना इतना आसान नहीं है, वो हर कुंडली में नहीं मिल सकता, मतलब बहुत कम कुंडली के अंदर ही मिलेगा, और जहां मिलेगा तो उसका इफेक्ट भी होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो केमद्रुम योग के बारे में शास्त्रों में जो वर्णन है मैं आपको वो ही बताने जा रहा हूं, ताकि आपके अगर कोई डाउट है इस योग के बारे में या आपने कुछ सुना है तो वो सब चीजें छट सकें और आपको एग्जैक्ट चीज मिल सके कि केमद्रुम दोष होता क्या है। इसमें कहते हैं, शास्त्र में कहा गया है, एतेन यदा योगा केंद्र ग्रह वर्जित शशांकश्च। अब ये क्या कहते हैं, केम द्रुमो अतिकष्ट शशिनी समस्त ग्रहाद्रष्टे। ये बोलते हैं यदि चंद्रमा के दूसरे और बारहवें घर में कोई ग्रह ना हो, चंद्रमा से दूसरे घर में और बारहवें घर में कोई ग्रह ना हो, अगर वहां सूर्य वगैरह है तो उसको काउंट नहीं करते। तो चंद्रमा से दूसरे और बारहवें घर में कोई ग्रह ना हो और लगन से या चंद्रमा से केंद्र में कोई ग्रह ना हो, लगन से या चंद्रमा से केंद्र में कोई ग्रह ना हो और चंद्रमा पे किसी ग्रह की दृष्टि ना हो, तब केमद्रुम दोष बनता है। इतना सिंपल नहीं है केमद्रुम दोष बनना, बहुत चीजें होती हैं। हम लोग क्या करते हैं कि देखते हैं कि दूसरे भाव में कोई ग्रह नहीं है, बारहवें भाव में कोई ग्रह नहीं है और उसको हम केमद्रुम दोष बोल देते हैं। तो केमद्रुम दोष ऐसे नहीं होता। केमद्रुम दोष जब ही होता है जब दूसरे और बारहवें में कोई ग्रह ना हो और साथ ही साथ लगन या चंद्रमा से किसी एक में से केंद्र में कोई ग्रह ना हो, तब ये केमद्रुम दोष बनता है। केमद्रुम दोष में कहा जाता है कि इसमें उत्पन्न व्यक्ति या स्त्री जो भी है वो परिवार, भोजन, घर, मित्र आदि के सुख से रहित रहते हैं, मतलब उनकी मित्रता नहीं हो पाती। एकदम इसको आप एग्जैक्टली मत लीजिए, क्योंकि ये शास्त्रों की लैंग्वेज है। शास्त्र में तो एकदम लैंग्वेज थोड़ा स्पष्ट लैंग्वेज होती है संस्कृत के अंदर, तो उसको उस तरह लेते हुए आप थोड़ा उसको सॉफ्ट वे में लीजिए और ये समझिए कि केमद्रुम योग में जो व्यक्ति उत्पन्न होता है उसके मित्र नहीं बन पाते, उसको सुख नहीं मिल पाता, उसको भोजन का सुख भी ढंग से नहीं मिल पाता, मतलब बिजी रहता है बहुत ज्यादा, शांति नहीं मिल पाती उसे लाइफ के अंदर। और हर चीज के कोई भी डिसीजन हो, सब लोग जो जिस डिसीजन पर चलने वाले हों उसके खिलाफ वो चलेगा। और ये कहते हैं कि अगर वो राजकुल में भी उत्पन्न हो, मतलब किसी बहुत बड़े परिवार में भी अगर वो पैदा होता है, तो उसके बावजूद भी उसके मन में शांति नहीं रहती। ये केमद्रुम दोष का इफेक्ट होता है। तो ये था केमद्रुम दोष जिसके बारे में मैंने आपको बताया। अब इसके आगे मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जब दो ग्रह एक साथ होते हैं तो क्या फल मिलते हैं।
दो ग्रह एक साथ होते हैं, हमारी कुंडली में हम देखते हैं कि दो ग्रह एक साथ बैठे हैं या तीन ग्रह एक साथ बैठे हैं या चार ग्रह एक साथ बैठे हैं। तो मैं आपको आज बता रहा हूं कि दो ग्रह अगर एक साथ बैठे हों, तीन बैठे हों या चार बैठे हों तो उसका फल भी आपको बताऊंगा, लेकिन दो ग्रह का फल आपको मैं बताना चाह रहा हूं कि दो ग्रह एक साथ बैठे हों तो उनका फल क्या होता है। इसके बारे में कहा गया है, युवती नाम वशगय स्याद विनिते क्रूर वित्त प्रवृत्ति वित्त आसव विक्रयो कुशलो रव्युडपत्यो क्रिया निपुण। ये सूर्य चंद्र योग के बारे में कहा गया है कि सूर्य और चंद्रमा अगर एक साथ बैठे हों कुंडली में, किसी कुंडली में, तो क्या होता है? तो ऐसा मनुष्य लड़कियों या स्त्रियों के वश में रहने वाला होता है। ऐसा मनुष्य लड़कियों या स्त्रियों के वश में रहने वाला होता है, कूटनीति का जानकार होता है। राजनीति बहुत सक्सेसफुल होता है क्योंकि राजनीति में थोड़ा कूटनीति भी चाहिए, तो कूटनीति का जानकार होता है, धनी होता है, लिकर का काम करता है, शराब या सब जो भी चीज होती है उनको बेचने में कुशल होता है और कर्म में निपुण होता है ऐसा व्यक्ति अगर सूर्य चंद्रमा दोनों साथ साथ हैं। सूर्य चंद्रमा साथ साथ हो तो एक चीज ये भी हो जाती है कि भाई अमावस्या दोष पड़ गया इसका, क्योंकि सूर्य चंद्रमा एकदम साथ होंगे तो अमावस्या दोष भी हो जाता है और उससे मेंटल स्ट्रेस भी रहती है, ये प्रॉब्लम भी साथ साथ हो जाती है। लेकिन उसके साथ साथ ऐसा व्यक्ति जो होता है वो कर्म निपुण भी होता है और जितने भी लड़कियां हैं या स्त्रियां हैं उनके वश में रहने वाला होता है और कूटनीति का जानकार होता है। तो उनको ये सब चीजें ध्यान रखनी चाहिए। सूर्य मंगल योग, ओजस्वी साहसिको मूर्खो, ये क्या बोलते हैं? वो कहते हैं कि सूर्य व मंगल की युति से जो योग बनता है, अगर किसी कुंडली में सूर्य मंगल एक साथ हो तो मनुष्य ओजस्वी होता है, साहसी होता है, थोड़ा मूर्ख होता है। थोड़ा मूर्ख का मतलब आप ये कह सकते हैं कि बुद्धि का बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं करता, बुद्धिमान होता है क्योंकि सेनापति है मंगल बेसिकली, और सेनापति को तो यह है कि ऑर्डर मिल गया तो उसने ऑर्डर में अपना एग्जीक्यूट करना है, उसने ध्यान नहीं देना, फिर उसका काम होता है कि ऑर्डर को एग्जीक्यूट करना। तो यही है, इसलिए इनको बोलते हैं कि बुद्धि का इस्तेमाल ये कम करते हैं जहां सूर्य मंगल योग होता है। मारकाट में विश्वास रखते हैं ये लोग, ये थोड़ी सी टेंडेंसी इनकी होती है और आक्रामक स्वभाव वाले होते हैं, मारकाट में विश्वास रखते हैं और आक्रामक स्वभाव वाले ये लोग होते हैं जिनका सूर्य मंगल योग बन रहा हो कुंडली में। जिनका सूर्य बुध योग बन रहा हो कुंडली में, उनका क्या है? सेवा कृत स्थिर धनो रविज्ञो प्रिय वचा यशो अर्थ है यस्यात है। यानी सूर्य बुध के योग से मनुष्य सेवा भाव से युक्त या नौकरी करने वाला होता है। सूर्य बुध का योग होगा तो मनुष्य जो है वो बहुत ही सेवा भाव से युक्त होगा, सेवा करने वाला होगा और नौकरी करने वाला होगा, धन वाला होगा, प्रिय भाषी होगा, अच्छा बोलने वाला, मीठा बोलने वाला होगा।
और अपनी अपनी यश को, अपनी इज्जत को ही धन मानने वाला होगा। धन को प्रायोरिटी होगी, लेकिन धन की पहली प्रायोरिटी नहीं होगी। पहली प्रायोरिटी होगी कि अपनी अपनी इमेज कैसी रहती है हर जगह पे। सज्जन होगा और विद्या से युक्त होगा। अगर सूर्य बुध योग बनता है, जिसको सूर्य बुध आदित्य योग भी बोल देते हैं कुंडली के अंदर। लेकिन ये एक जरूरी है, इसमें ध्यान देने वाली बात है आपकी कि ये जो योग बनते हैं, सूर्य बुधादित्य योग बनता है, इसको बोलते हैं, और लेकिन अगर ये छह आठ बारह में ना बन के किसी और ग्रह में बने, केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव में बने, तो उसका लाभ ज्यादा होता है। तो ये था सूर्य बुध के बारे में। अब ऐसे ही किसी कुंडली में सूर्य और गुरु की युति हो जाए, सूर्य और बृहस्पति की युति हो जाए, तो क्या होगा? एक है गुरु देवताओं के, एक है सूर्य राजा है, दोनों चीजें हैं। तो ऐसा व्यक्ति बहुत धार्मिक विचारों वाला हो जाता है। सूर्य वाला तो बहुत व्यक्ति अनुशासित होता है, ओजस्वी होता है, ये सब तो सूर्य में क्वालिटी होती होती है। साथ में गुरु के आ गए, धर्म का आ गया, धार्मिक विचारों का आ गया, तो ऐसा व्यक्ति बहुत धार्मिक विचारों वाला होता है। राजा का सचिव होता है। राजा का सचिव मीन्स कि ऐसी पोजीशन पे पहुंचता है जहां वो लोगों को एडवाइस करता है, बड़ी बड़ी एडवाइजर की पोजीशंस पे वो लोग वो पहुंचता है। बहुत बुद्धिमान होता है, मित्रों के सहयोग से उन्नति करने वाला होता है तथा अध्यापक या आचार्य होता है। उपाध्याय बोलते हैं इसको। उपाध्याय का मतलब मानित अध्यापक या आचार्य, ऐसा वो होता है जिसके उसमें सूर्य और गुरु की युति होती है। अब आती है सूर्य शुक्र की युति। अगर सूर्य और शुक्र एक साथ हो तो क्या है? शस्त्र प्रहरणी विद्या शक्ति युक्तो नेत्र दुर्बल सर्वे रंगज्ञो रवि स्थितियो स्त्री संगाल बहुधन। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं सूर्य शुक्र के योग से शस्त्र प्रहार में विश्वास रखने वाला, क्योंकि शुक्र जो है वो शुक्राचार्य हैं, देवताओं के गुरु हैं, दैत्यों के गुरु हैं, और दैत्यों के गुरु हैं तो शस्त्र में विश्वास रखने वाले होते हैं शस्त्र प्रहार में, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। तो एक तरफ राजा मिला, एक तरफ दैत्यों के गुरु मिले, तो ऐसा व्यक्ति जिसकी कुंडली में सूर्य और शुक्र एक साथ हों, उससे वो व्यक्ति शस्त्र प्रहार में निपुण हो जाता है, उस विद्या में विश्वास रखने वाला होता है, विद्या व शक्ति से युक्त होता है शस्त्र प्रहार की, लेकिन नेत्र की कमजोरी वाला होता है। नाट्य विद्या में कुशल होता है, अगर कोई नाटक वगैरह करने हैं या प्ले करना है, एक्टिंग करनी है, तो उसके अंदर ऐसा व्यक्ति बहुत कुशल होता है और स्त्री के सहयोग से धन प्राप्त करने वाला होता है। कहीं भी, चाहे मतलब उसकी कंपनी की बॉस कोई लेडी हो या, या किसी भी तरीके से जिस स्त्री का सहयोग उसे प्राप्त हो, पार्टनरशिप में कोई बिजनेस कर रहा हो, तो उसके सहयोग से उसको धन प्राप्त होता है। तो ये था सूर्य शुक्र का।
सूर्य शनि का योग भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। उसमें कहते हैं धातुज्ञो धर्ममय स्वकर्म निरत प्रणष्ट सूतदारा निज वंश गुणे सिद्ध शनि रव्योरल्पशीलश्च। यानी सूर्य व शनि की युति हो, अगर सूर्य और शनि एक साथ कुंडली में किसी की बैठे हैं तो ऐसा मनुष्य धातुज्ञो धर्ममय, यानी धातुओं वाला, सोना चांदी लोहा या इनका जानकार होता है। धातुज्ञो धर्ममय, जो धातु होती हैं, चाहे वो सोना हो, चांदी हो, लोहा हो या कोई भी धातु हो, उसका जानकार होता है। धर्म परायण होता है, स्वकर्म निरत, अपने कर्म को करने वाला होता है, अपने काम से काम रखने वाला होता है। स्वकर्म निरत बोलते हैं जिसको, कि किसी और से मतलब नहीं है उसका, वो अपने कर्म पे विश्वास रखने वाला होता है। स्त्री व पुत्रों की ओर से कष्ट पाने वाला होता है। प्रणष्ट सूतदारा, सूतदार मतलब संतान से और दार मतलब पत्नी से, पत्नी और पुत्रों की ओर से थोड़ा कष्ट पाने वाला होता है। अपने वंश के गुणों से युक्त होता है, निजवंश गुणे सिद्ध, और थोड़ा हल्के चरित्र वाला होता है। शवि नव्य रव्यो लपशिलस्य, थोड़ा हल्के चरित्र वाला होता है। ये सूर्य शनि का आपस में योग था। और आशा करता हूं आपको ये सारे योग समझ में आए होंगे। तो समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं astrology की, प्रोफेशन की, रेमेडीज की। जो लोग जिस भी क्लास में इंटरेस्टेड हैं वो अपना एनरोलमेंट करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।